पीले भीत की कोतवाली जहानावाद शेपर के ग्राम कुकडी खेडा में उस समय हर कंप मच गया जब गाओं के पास में ही बहने वाली नदी में की वक्का शब तैरता हुआ देखा गया आननफानन में ही कोतवाली जहानावाद पुलिस को घटना की जानकारी दी गई घटना की सूचना मिलते ही कोतवाली जहानावाद प्रभारी निरिक्षक पुलिस बलके साथ घटना स्थल पर पहुंचे तथा नदी में तैरते वे शब को ग्रामेनों की मदद से नदी के बाहर निकलवाया शब को नदी के बाहर निकालते ही ग्रामिनों निशब को देखकर उसका शिनाक्त कर दिया बता जा रायी की पंच नामा भर शब को पोस्ट माटम के लिए पिली भीत भीजा गया आगे की कारवाई पोस्ट माटम रिपोट आने के बाद की जाएगी मधुरा के गोवरधन राधाकुंड श्यामकुंड के बिहारी मंदर के निकट लगाया गए गेट को लेकर कसवावासियों में खासी नाराजगी देखी जा रही है बिना नगरपंचायत की अनुमती के पांच पांडव घाट पर लगाया गया गेट को हटवाने के लिए नगरपंचायत भवन में बैठक की गई बैठक में आधिशास्य अधिकारी एबम कई लोग मौझूद रहे जिसमें अध्यक्ष और सभा सदों ने पांच पांडव मार्ग पर लगाएगा गेट को अवैध बताया और सुचारू रखने के लिए राधा कुंड़ चौकी पुलिस को नामजद शिकायत पत्र देकर कारवाही करने की मांगी है पिली वीद के सांसद वरुन गांधी ने आज पहुँचकर 25 ऑक्सिसन कंसेंट्रेटर सीमो वजला प्रशासन को सौपे हैं साथ ही कहा है कि अगले हफ़ते वो जरूरी दवाईयां और इंजेक्शन का भी इंतिजाम करेंगे वरुन गांधी ने याभी कहा कि पिली वीद के लोगों के लिए लगतार वो अपना तनमंधन लगा रहे हैं क्योंकि जनता उनका परिवार है उन्होंने कहा कि उनकी मा मीनिका गांधी भी कोरोना से पिरिद है और जिस तरह से वो अपनी मा का ध्यान रख रहे हैं, उसी तरह वो पिली भीत के वासियों का भी ध्यान रखना चाहते हैं बुंदेलखन में स्वास्ते विभाग और सरकारी अस्पतालों के क्या हाल हैं जाने के लिए हमारी टीम हमीर पुजले में कुसमरा गाउं के इस सुपराथने के स्वास्ते केंदे में पहुँची तो हैरान कर देने वाला नजारा देखने को मिला सरकारी अस्पताल में ना सर्फ ताले बन थे बलकि कई मरीज अस्पताल के बाहर डॉक्टरों के आने का इंतिजार करते हुए सरकारी अस्पताल के गेट का ताला पकरे खड़े थे और गंभीर मरीज अस्पताल गेट पे लेटे हुए थे रामिनों ने बताया कि अस्पताल अर्से से बंद पड़ा हुआ है और गाउं के लोगों को 15 किलोमेटर दूर जिला मुख्याले हमीरपुर के प्राइवेट डॉक्टरों से लाज करवाने को मजबूर होना पड़ता है। प्रधाणी रंजिश को लेकर नगला कंज वर्तमान प्रधान सुरेंदर यादर के प्रतिनिधी राखुल दुवे को अजयात वदमाशो ने गोली मार दी। बदमाशों ने पीछे से हमला किया, गाउन दॉली से छिवरा मवव अपने घर प्रतिनिधी जा रहे थे, रात्री में बाइक को घेर करी, पांच लोगों ने फायर किया, प्रतिनिधी की हालत गंभीर बताई जा रही है, उनको विशुन गढ़ थाना से महज 500 मिटर दूरी उ को अस्पताल में भरती कराया गया है, गलियों में भरा हुआ पानी वा सड़क पर खोदा गया या गढ़ा जले के पीएसी कॉनली के पास अमरित योजना के तहत डाली जा रही, सिवर लाइन के लिए है, अब यही गढ़े लोगों की जान के दुश्मन बन गया है, बारिश कारियों से की, लेकिन किसी ने इस पर धिहान नहीं दिया, जिसे लोगों में आक्रोश का माहूल है, जमीन विवाद को लेकर परोसियों में हाथ हपाई, देखने को मिली जी आपको हम बता दे की, खबर बारा सगबर थाना शेतर के पचीशा गाउं का है, जहां जमीन विव लेकर परोसियों में लात घूसे चले, जिहां युवक और युवतियों के बीच मार पीट देखी गई, महिलाव पुरुशों में जम कर लाठी डंडेवा, इट पत्थर से एक दूसरे पर वार किया गया, मार पीट का वेडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है, उत्तर भारत में हम आज हम बारिश का नजरा देखने को मिला ताउते तूफान का सर उत्तर भारत में भी धीर धीर देखता जा रहा है, बारिश से फसलों को भी काफे नुकसान पहुँचा है, बारिश ने सर को भी नुकसान पहुचा है, मुबई और गुजरात में भारी दवाही मचाने के बाद अब ताउते तुफान का सर उत्तर भारत में देखने को मिल रहा है डीम के पहल पर सीमो कार्याले परिसर में सर रहे तेरह मीनी ऑटो चालू होने वाले हैं इनके जो मरमत हैं वो शुरू हो चुके हैं आपको बता दे कि वर्ष 2011 में एनार हम से तेरह सचल दस्ता वाहन मिला था बिवाद के बाद शासन ने मांग लगा दी थी कि इन वाहनों की चावियों ने दे दी जाए डीम ने शासन को पत् लंबी लाइन लगी हुई है सोशल डिस्टेंसिंग की धजियां हो रही है स्वास्त विभाग के अलादिकारी भी मूख दर्शक बनके खड़े हैं वैक्सीन की आर में कोरोना महमारी को और नियोता देता है नजार नजार आ रहा है बाह के संभुनात सामुदाई के स्वास् थाना काफी जरूरी हो गया है प्रियागराज के गंगा पार लाके के फाफा मुख घाट और थाना नवाव गंज के श्रिंग वेरपुर घाट पर लाशो कामबार लगा है और आपको बता दे कि समय रहते कुछ नहीं किया गया तो यह इंफेक्शन का और संक्रमन का जो खत जगह जहां परियतक और शद्धालिवों की संख्या बड़ी देखी जा सकती थी आप आप